दोस्तों यार आज आप लोगों के लिए जो कंटेंट लेकर आया हूँ ना, आप लोगों को मज़ा आ जाएगा देखने में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ RTR 310। जी हाँ दोस्तों, RTR 310 का कंप्लीट Walkround Review मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। सो I hope दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज के इस वीडियो में दोस्तों इस बाइक के बारे में कंप्लीट बात करने वाले हैं, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट है, सारी चीज़ें मैं आपको आज की इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। सो I hope दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इंजन रिव्यू भी दूंगा, complete engine review walk around video के साथ में, मतलब वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए दोस्तों आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं RTR 310 के प्राइस के बारे में। ये बाइक आपको क्या प्राइस देखने को मिल रही है। अब ऑब्वियसली बात है, कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि भाई जेब में पैसा कितना है। जितना हमारे पास बजट होता है, जितना हमारे पास पैसा होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। दोस्तों बात करें RTR के प्राइस के बारे में तो आपको बताना चाहूँगा RTR 310 में आपको वेरिएंट भी देखने को मिलता है। जो दोस्तों ये वेरिएंट के साथ में आती है। अगर आप इसका बेस मॉडल लेंगे तो जो बेस मॉडल है वो आप लोगों को एक्स रूम प्राइस देखने को मिलता है अराउंड टू लाख टू लाख फिफ्टी एट थाउजेंड, दो लाख अंठावन हज़ार रुपये के आसपास की जो आपको एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है अगर आप बेस मॉडल लेते हैं तो। लेकिन अगर आप उसमें येलो मॉडल लेंगे तो येलो वाला जो कलर ऑप्शन है उसमें फीचर भी थोड़े ज़्यादा हैं, वो आपको एक्स रूम प्राइस रखा है कंपनी ने price two lakh sixty five thousand, दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये वो आपको एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसमें आपको सारे फीचर का एक्सेस का ऑप्शन नहीं मिलेगा। जी हाँ, इसमें आपको सारे फीचर नहीं मिलेंगे। अगर आपको सारे फीचर चाहिए, ऑल फीचर्स चाहिए, तो उसके लिए दोस्तों आप लोगों को डायनेमिक किट लेना पड़ेगा। इनका अलग से डायनेमिक किट है, वो जब आप लेंगे तब आपको फिर सारे फीचर इस बाइक में देखने को मिल जाएंगे। हालांकि फीचर बहुत सारे हैं, डायनेमिक किट में अगर आप पैसे डाल रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फीचर देखने को मिलेंगे, इसका भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के बारे में। सबसे पहले बात कर लेंगे इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। ऑब्वियसली बात है आप लोग इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में पहले जानना चाहोगे, मुझे पता है। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा इसमें कंपनी ने सेम वही इंजन यूज़ किया है जो कि ये लोग पहले अपनी RR 310 में भी यूज़ करते हैं। हालांकि इंजन को रीमैपिंग की गई है बट सेम इंजन है। इसमें आपको 312 सीसी का liquid cooled four stroke DOHC four valve engine जो है आपको इस बाइक में देखने को मिलता है।
ये बाइक मैक्सिमम पावर में 35.8 के आसपास 35.08 के आसपास का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 28.7 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो हमें इस बाइक में देखने को मिलता है। यानी कि बाइक में आपको पावर एंड जो टॉर्क है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है, ठीक है। और नेकेड सेगमेंट के हिसाब से कंपनी ने इसमें काफ़ी अच्छा पावर दिया है। कूलिंग सिस्टम में इस बाइक में आपको लिक्विड कूल इंजन देखने को मिलता है। जी हाँ, इस बाइक को वन नंबर ऑफ सिलेंडर के साथ में डिज़ाइन किया गया है। इस बाइक की बोर साइज़ 80 mm की है, स्ट्रोक साइज़ 62.1 mm की आती है। वॉल्व सिस्टम बाइक में आपको DOSC engine मिलता है, means dual overhead camshaft engine, ठीक है। बाइक में आपको फोर वॉल्व इंजन मिलता है। बाइक में आपको छः गियर देखने को मिलेंगे। थ्रॉटल में आपको बताना चाहूँगा इस बाइक में आपको राइड बाय वायर मिलता है, जिसको टीवीएस उसे इलेक्ट्रॉनिक थ्रॉटल कंट्रोल कहते हैं। जो एक्सीलेटर होती है ना, वहाँ पे कोई एक्स्ट्रा वायर नहीं होती, वो डायरेक्ट कनेक्ट होती है ECU से, तो मतलब थ्रॉटल रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा हो जाता है। बाइक में आपको स्लीपर क्लच भी देखने को मिलता है। एंड क्लियर कर दो, इस बाइक में आपको क्विक शिफ्टर भी कंपनी ने दिया है। यानी कि यार इंजन की परफॉर्मेंस और इंजन की क्वालिटी के साथ में इंजन में आपको फीचर्स भी कंपनी ने सारे दिए हैं। फीचर्स की कोई कमी नहीं यार, फीचर्स के मामले में भाई बाइक में बहुत ज़्यादा फीचर कंपनी ने इसमें ऑफर किया है। इलेक्ट्रॉनिक्स काफ़ी ज़्यादा है। बात करें इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में, माइलेज में आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, ये बाइक आपको थर्टी तीस के आसपास का माइलेज अराउंड निकाल कर दे देगी। जीरो टू सिक्सटी में इस बाइक को टू पॉइंट एट वन सेकेंड लगते हैं। इसकी जो टॉप स्पीड है मान के चलिए 150 किलोमीटर पर आवर है, कंपनी क्लेम कर रही है। और जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग सेवन पॉइंट वन सेवन सेकेंड के आसपास के लगते हैं। चलिए अब आते हैं दोस्तों इस बाइक की फ्रंट यानी कि लाइटिंग्स में। अब आप इसकी लाइट देख पा रहे हैं दोस्तों, फ्रंट में आपको बाइक पे जो है सबसे पहले जो लाइट देखने को मिलेगी वो मिलेगी एलईडी डीआरएल लाइट। बाइक में आपको छोटी छोटी एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको बाइक में देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। मेन लाइट में बाइक में आपको डुअल एलईडी जो लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल रही है। जी हाँ, डुअल एलईडी लाइट कंपनी ने यहाँ पे दिया है। हालांकि ध्यान रखिए जो डुअल एलईडी लाइट है वो दोस्तों आ, क्या कह रहा था, डुअल एलईडी लाइट जो लाइट है वो एक लो बीम है और एक हाई बीम है, तो लाइटिंग स्पेस की आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। वहीं अगर आते हैं इसके फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, कैमरामैन जल्दी फोकस करो फ्रंट सस्पेंशन में। बाइक के जो फ्रंट सस्पेंशन है उसमें दोस्तों आप लोगों को 41 mm के के वाई बी के यू एच डी यानी कि अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलते हैं, जो कि गोल्डन कलर सस्पेंशन है। और अगर सस्पेंशन साइज़ के बारे में बात कर ले तो सस्पेंशन जो साइज़ है तो 41 mm का मिलेगा, लेकिन ध्यान रखिए फ्रंट में आपको बाइक में एडजस्टेबल सस्पेंशन मिलता है। जी हाँ, ये बड़ी बात है इस बाइक की। बात करते हैं इसके टायर साइज़ के बारे में। टायर साइज़ में इस बाइक में फ्रंट में वन वन जीरो सेवेंटी, एक सौ दस सत्तर की जो टायर साइज़ है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिलेगी। अब आते हैं ब्रेकिंग में। ध्यान रखिए टायर जो ब्रांड है वो मिचलिन है और मिचलिन का रोड फाइव टायर इसमें मिलता है।
बात करें दोस्तों इस बाइक के अब ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग में बाइक में आपको स्पेशल फीचर में बता दूं, dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है। जी हाँ, एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। बात करें प्लेट साइज़ के बारे में, फ्रंट में कंपनी ने इस बाइक में 300 हंड्रेड एम एम, तीन सौ एम एम की जो प्लेट है वो फ्रंट में यूज़ की हुई है। अब आते हैं इसकी रियर प्रोफाइल में। दोस्तों रियर प्रोफाइल में इस बाइक में आपको जो टेल लाइट है उसमें आपको फुली एलईडी जो टेल लाइट है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाती है। नो डाउट बाइक ने जो लाइट यूज़ की है वो बहुत ही प्रीमियम है और बहुत अच्छी लाइट कंपनी ने यहाँ पे प्रोवाइड की है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के रियर सस्पेंशन में, तो रियर में आपको बाइक में के वाई बी के मोनोशॉक सस्पेंशन रियर में इस बाइक में आते हैं। टायर साइज जो है इस बाइक का रियर में 150 60 का आता है, जो कि काफ़ी अच्छा टायर साइज़ है, वो भी रोड फाइव मिचलिन के टायर है। रियर में इस बाइक में जो डिस्क प्लेट है कंपनी ने 240 एम एम की जो डिस्क प्लेट है वो यहाँ पे यूज़ की हुई है इस बाइक में। चलिए अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर की तरफ। अब स्पीडोमीटर में भी दोस्तों आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेंगे। बताना चाहूँगा दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आप लोगों को इस बाइक में 5 इंच का जो टीएफटी डिस्प्ले है वो देखने को मिलता है। जी हाँ, 5 इंच का टीएफटी डिस्प्ले जो है कंपनी ने इस बाइक में प्रोवाइड किया हुआ है। जो नॉर्मल कॉमन फीचर है वो तो आपको सारे मिलेंगे, जैसे speedometer, tachometer, trip meter, odometer, neutral indicator, clock, ABS light, gear display, fuel gauge, low low fuel warning light, gear indicator, low battery indicator. Bike में आपको ब्लूटूथ यानी कि मोबाइल कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाती है। अब बाइक के स्पेशल फीचर के बारे में भी जान लीजिए। जी हाँ, इसमें आपको स्पेशल फीचर भी देखने को मिलेंगे। दोस्तों इसमें आपको 5 राइडिंग मोड्स भी मिलता है। जी हाँ, number of 5 riding modes आपको बाइक में मिलेगा, sports, track, super moto, rain and urban. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अब इसके स्पेशल फीचर के बारे में जान लीजिए। इसमें दोस्तों आप लोग ध्यान रखिए कॉर्नरिंग क्रूज कंट्रोल मिलता है। जी हाँ, बाइक में आपको कॉर्नरिंग क्रूज क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिलेगा। बाइक में दोस्तों आपको ट्रैक्शन कंट्रोल भी देखने को मिलेगा। जी हाँ, कंपनी ने ट्रैक्शन कंट्रोल भी दिया है। बाइक में आपको व्हीली कंट्रोल भी देखने को मिलेगा। जी हाँ, व्हीली कंट्रोल भी मिलता है और स्टॉपी कंट्रोल भी मिलेगा, स्टॉपी कंट्रोल। और एक सबसे इंपॉर्टेंट फीचर इसमें दोस्तों आप लोगों को भाई वो मिल रहा है टायर प्रेशर। जी हाँ, आपकी बाइक में कितना टायर है, जैसे मतलब टायर में कितनी हवा है, जैसे BMW की बाइकों में मिलता है, कंपनी ने वो चीज़ भी इसमें दी हुई है। तो मानना पड़ेगा यार, फीचर में कंपनी ने बहुत ज़ोरदार काम किया है। फीचर्स में इस बाइक में आपको बहुत ज़्यादा फीचर देखने को मिल रहा है। आई डोंट थिंक आपको किसी और बाइक में इतने ज़्यादा फीचर्स जो है देखने को मिलेंगे। तो फीचर्स के मामले में भी देखा जाए तो एक one of the best bike है और इस रीज़न से भी दोस्तों आप इस बाइक को पसंद कर सकते हैं, इस बाइक को ख़रीद सकते हैं। बाकी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को आर टी आर 310 कैसी लगी। वैसे तो दोस्तों ये येलो कलर का वीडियो था और आपको बताना चाहूँगा आपको सारे कलर का जो ऑप्शन का मतलब वीडियो है वो आपको अपने चैनल पे मिलने वाला है, तो चैनल पे बने रहना, आपको और भी कलर के इसके वीडियो मिलने वाले हैं। सो ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। सो आई होप दोस्तों आप लोगों को ये छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए यार मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।